DaaNi Tv.
जादुई मछली और डायन। चैनपुरा गांव में एक मछुआरा रहता था। उसकी दो बेटियां थी, मेघा और सुमन। मेघा बहुत ही शरारती थी और सुमन बहुत ही भोली। मछुआरा रोज नदी से मछलियां पकड़ता और बाजार में बेच के जो पैसे मिलते उससे घर का खर्चा चलाता। कुछ दिन से मछुआरा तालाब पर जाता, लेकिन एक भी मछली नहीं मिलती। ये सब एक हफ्ते तक चलता रहा। सुनो जी, अब कुछ और काम कर लेते हैं, पता नहीं ये सब अब और कितने दिन चलेगा।
मैं खुद यही सोच रहा था। ऊपर से महेश से नए जाल के लिए जो पैसे लिए थे, वो भी लौटाने हैं। हम्म, कुछ ही दिनों में शायद वो आता ही होगा।
कहते हैं बुरा वक्त जब आता है तो सब तरफ से आता है। मछुआरे का ऐसा बोलना ही था कि दरवाजे से किसी के खटखटाने की आवाज आती है।
मछुआरिन, तुम्हारे पति से कुछ काम था।
जी आप कल आना, वो जरूरी काम से बाहर गए हैं। कह रहे हैं कि किसी के पैसे लेने हैं, शायद वही लेने गए होंगे।
हाँ, पैसे से याद आया कि उसने मुझे भी कुछ पैसे देने का वायदा किया था, शायद वही लेने गए हों। ठीक है, मैं कल आता हूँ।
<laughs> पता नहीं किस्मत में ऐसा क्यों लिखा है। <laughs> समझ नहीं आता कि अब क्या करूं।
ये सब मछुआरे की दोनों बेटियां देख रही होती हैं। वो अपनी माँ से अपने पिता का हाथ बटाने के लिए कहती है, नहीं नहीं बेटा, हम दोनों हैं ना, तुम अपनी पढ़ाई की तरफ ध्यान दो। अगर तुम पढ़ लिख गई तो ऐसे दिन से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा, इसलिए तुम मन लगाकर पढ़ाई करो। लेकिन दोनों बेटियां नहीं मानती। हम एक काम करते हैं, हम दोनों एक एक कर कर रात को पिताजी का जाल ले जाकर मछलियां पकड़ा करेंगी। जो मछलियां मिलेंगी उनको घर के आंगन में बने तालाब में रख दिया करेंगे और कुछ दिनों में सब माता-पिता को बता देंगे। ठीक है, लेकिन मुझे रात में डर लगता है। डर? वो किस चीज से? भूत। भूत वूत कुछ नहीं होता, ये सब डरावने किस्से हैं। चल सो जा, रात में उठना है। आज रात मैं उठूंगी, कल तू जाना। ठीक है। रात होते ही मेघा पिता का जाल लेकर नदी किनारे पहुंच जाती है और थोड़ी देर बाद वो कुछ मछलियों को पकड़कर घर के आंगन में बने हुए तालाब में डाल देती है। कुछ मिला? हाँ, मछलियां तो मिली, लेकिन एक दो दिन तक और काम करना पड़ेगा, फिर पिताजी को सब बता देंगे। अगली रात सुमन भी वैसा ही करती है। वो जैसे ही जाल निकालती है तो अचानक एक चमकती हुई मछली उसके जाल से छूटकर पानी में वापस चली जाती है। वो डर के मारे घर जाती है और ये सब अपनी बहन मेघा को बताती है।
कहीं ये वही जादुई मछली तो नहीं जिसके बारे में दादी बताया करती थी? हाँ हो सकता है, लेकिन अगर वो कोई भूत हुआ तो? चुप कर, कल देखती हूँ मैं इस भूत को। अगली रात वो जैसे ही जाल डालती है, वही चमकती हुई चीज उसके जाल में फंस जाती है। मेघा उसको जब पकड़ती है तो वो एक सुनहरे रंग की मछली होती है जिसका पूरा शरीर सोने के समान चमकदार होता है। मुझे छोड़ दो नेक दिल लड़की, मुझे मालूम है तुम अपने पिता की सहायता करना चाहती हो, इसीलिए तुम दोनों बहनें रात में आकर जाल लगाती हो। तुम जो भी मांगोगी मैं तुम्हें दे दूंगी, बस तुम मुझे छोड़ दो। मेघा मछली को छोड़ देती है और मछली घर के आंगन का तालाब मछलियों से भर देती है। अगले दिन मेघा और सुमन अपने माता-पिता को सब बताते हैं और उसके पिता आंगन में रखी सारी मछलियों को बाजार में बेच देते हैं और महेश को पैसे ब्याज समेत लौटा देते हैं। अगले दिन जब दोनों बहनें उस मछली का धन्यवाद करने वहां जाती हैं तो मछली रोते हुए बताती है कि ये सब जो हो रहा है उसका जिम्मेदार उस पहाड़ी पर बैठी डायन है। डायन? हाँ डायन, वो इस गांव की हवा में जहर मिला रही है जिसके चलते कोई भी आदमी अपने काम को ठीक ढंग से नहीं कर पाता, और ऐसा चलता रहा तो एक दिन ये गांव खाली हो जाएगा और ये डायन इस पूरे गांव पर अपना कब्जा कर लेगी। तुम फिक्र मत करो, मैं आज ये भी खत्म कर दूंगी। उसी रात मेघा उस पहाड़ी पर रहने वाली डायन की गुफा में जाती है।
<laughs> जिस दिन से ये गांव खाली हुआ उस दिन से मेरी शक्तियां और भी ज्यादा ताकतवर हो जाएंगी। <laughs>
फिक्र मत करो, तुम ऐसा नहीं कर पाओगी। मैं कल सुबह ही तुम्हें सरपंच के सामने ले जाऊंगी।
सरपंच? <laughs> सरपंच के सामने? <laughs>
ऐसा कहते ही वो डायन मेघा को अपनी जादू की छड़ी से पत्थर में बदल देती है और ऐसा करके वो जोर जोर से हंसने लगती है।
<laughs> ये मुंह और मसूर की दाल <laughs> मुझे पकड़ने आई थी। <laughs>
ये सब बोलते ही अचानक एक तेज रोशनी आती है और उस डायन को पत्थर में बदल देती है और मेघा को फिर से इंसान के रूप में। जैसे ही मेघा इंसानी रूप में आती है वो अपनी बहन सुमन के हाथों में जादुई छड़ी देखती है। बहन, तुम तुमने ये कैसे किया और तुम यहाँ कैसे? दीदी, आपने ही तो कहा था कि भूत वूत कुछ नहीं होता, इसलिए मैं भी थोड़ी देर आपके पीछे पीछे आ गई। मेघा और सुमन उस पूरी जगह को जला देते हैं और जादू की छड़ी उस मछली को दे देते हैं। तुम इस छड़ी को संभाल कर रखना, जरूरत पड़ने पर हम इसका इस्तेमाल करेंगे।
तो देखा, ताकत अगर ठीक ढंग से इस्तेमाल की जाए तो वो सदा के लिए आपके पास ही रहती है। अपने सुझाव नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें और हाँ, लाइक करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक और नई कहानी के साथ।
जैसे ही गुन्नू चिड़िया के पास गई तो देखा कि घोंसला खाली था और अंडे गायब थे। चिड़िया ने रोते हुए सारी बात बताई। दीदी, आप स्कूल गए थे तो पीछे से एक सांप आया था और वो मेरे सारे अंडे खा गया। ये सब सुनकर गुन्नू उदास हो गई और दादाजी को सारी बात बताई। उस रात गुन्नू को नींद नहीं आई, ना उस बेचारी चिड़िया को।